आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के दूसरे चरण में सभी 106 विकासखंडों में करीब 80 प्रतिशत मतदान हुआ। इनमें छिहत्तर प्रतिशत महिला, बहत्तर प्रतिशत पुरुष और 10 प्रतिशत अन्य मतदाता हैं। सबसे ज्यादा पिचासी दशमलव छह शून्य फीसदी मतदान शाजापुर में हुआ, जबकि सबसे कम चौवन दशमलव आठ शून्य प्रतिशत मतदान भिंड में हुआ। गौरतलब है कि दूसरे चरण में सैंतालीस जिलों के 106 जनपद पंचायतों में मतदान हुआ। इस दौरान लोग सात हजार छह सौ पचपन ग्राम पंचायतों में जिला पंचायत सदस्य के लिए दो सौ इक्यानवे, जनपद पंचायत सदस्य के लिए दो हजार दो सौ सत्ताईस, सरपंच पद के लिए सात हजार तीन सौ तिहत्तर और पंच पद के लिए बाईस हजार चार सौ इक्यावन पदों के लिए मतदान हुआ। दूसरे चरण में श्योपुर में अठहत्तर दशमलव नौ शून्य प्रतिशत, मुरैना सतहत्तर दशमलव एक शून्य, शिवपुरी अस्सी दशमलव चार शून्य, गुना तिरासी दशमलव पांच शून्य, अशोकनगर चौरासी दशमलव तीन शून्य, सतना अड़सठ दशमलव चार शून्य, शहडोल चौसठ दशमलव तीन शून्य, अनूपपुर छियासठ दशमलव पांच शून्य, उमरिया तिहत्तर दशमलव तीन शून्य, जबलपुर पिछहत्तर दशमलव पांच शून्य, मंडला बहत्तर दशमलव आठ शून्य, बैतूल तिरासी दशमलव दो सात, नर्मदापुरम उन्यासी दशमलव दो शून्य, रायसेन चौहत्तर दशमलव दो शून्य, विदिशा अस्सी दशमलव आठ शून्य, आगरमालवा सत्यासी, निवाड़ी में पिचासी दशमलव दो नौ, सागर में अठहत्तर दशमलव पांच छह, रतलाम में बयासी दशमलव एक तीन और उज्जैन में बयासी दशमलव नौ शून्य फीसदी मतदान हुआ। संसद का मानसून सत्र इस महीने की 18 तारीख से शुरू होकर 12 अगस्त तक चलेगा। लोकसभा सचिवालय ने बताया है कि इस सत्र में कुल 18 बैठकें होंगी। राष्ट्रपति चुनाव 18 जुलाई को और उपराष्ट्रपति पद का चुनाव 6 अगस्त को कराया जाएगा। दोनों की मतगणना संसद भवन परिसर में की जाएगी। नवनिर्वाचित राष्ट्रपति को 25 जुलाई को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में शपथ दिलाई जाएगी। उपराष्ट्रपति 11 अगस्त को शपथ लेंगे। भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक आज तेलंगाना के हैदराबाद में हो रही है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI भी दो दिवसीय बैठक में भाग लेंगे। कार्यकारिणी की बैठक में 340 प्रतिनिधि भाग ले सकते हैं। इनमें केंद्रीय मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी भी शामिल होंगे। भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्री भी बैठक में भाग ले रहे हैं। प्रधानमंत्री कल शाम सिकंदराबाद के परेड ग्राउंड में एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। तेलंगाना के पैंतीस हजार पोलिंग बूथों से जुड़े भाजपा कार्यकर्ता भी विजय संकल्प रैली में उपस्थित रहेंगे।
नीति आयोग ने आज कोविड महामारी के प्रसार को रोकने और प्रबंधन के लिए आयुष आधारित विभिन्न पहलों तथा राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा अपनाए गए तरीकों के संग्रह का विमोचन किया। संग्रह का विमोचन नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी और आयुष राज्य मंत्री डॉक्टर मुंजपारा महेंद्र भाई कालूभाई ने किया। कार्यक्रम में नीति आयोग में स्वास्थ्य मामलों के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल और संबंधित अधिकारी भी उपस्थित थे। इस अवसर पर श्री पॉल ने कहा कि संग्रह में आयुष के संसाधनों का उपयोग करते हुए कोविड नाइन्टीन के खिलाफ संघर्ष में देश को मजबूत बनाने के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा अपनाए गए तरीके और जानकारियां दी गई हैं। प्रदेश में अधिकतर जिलों में बारिश का दौर शुरू हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार जुलाई के पहले सप्ताह में कहीं कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश होती रहेगी, जबकि जून में सामान्य से भी कम बारिश हुई। कल राज्य के अधिकतर जिलों में जमकर बारिश हुई। भोपाल में सवा तीन इंच पानी गिरा। कई जगह पेड़ गिर गए, सड़कों पर जलभराव की स्थिति बनी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। National forensic science university Bhopal में इसी शैक्षणिक सत्र से चार कोर्स शुरू होंगे। इसके साथ ही एमएससी फॉरेंसिक साइंस के दो वर्षीय कोर्स के लिए तीस सीट आवंटित की गई है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का यह बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।